आप सबको नमस्कार अभी तक आम आदमी पार्टी ने पांच गारंटी दी हैं ये गारंटी पहली बार भारत की राजनीती में ये शब्द इंट्रड्यूस हुआ है क्योंकि दूसरी पार्टियों ने इतना वादा खिलाफी की लोगों के साथ हर बार चुनाव के पहले कुछ कुछ ना कुछ मैनिफेस्ट होलाते थे और उसके बाद चुनाव के बद भूल जाते थे आम आदमी पार्टी आजसे नहीं करती हम जो कहते हैं वो करते हैं साली हैं हैं राद जांते हैं आई क्रशी करं देंगःवार क्यां तो आज हम चेटी गरेंटी तेरहे हैं तर्फेली गरेंटी हमने दी थी कि हम Bayern और जयों हम 24 गंटे बिजली देंगे, फ्री बिजली देंगे, दूसरी गारंटी हमने दी थी कि सब को रोजगार देंगे, बेरोजगार बच्चों को, और जब तक रोजगार नी देते बेरोजगारी भक्ता देंगे, तीसरी गारंटी दी थी हमने कि आपको पिल्ग्रिमेज पे ले ज को अच्छाटी गारंटी दे रहा हैं, that we will form the first corruption free government of Goa, first honest government of Goa, dead honest government of Goa. पिछले साथ साल में 27 साल कॉंग्रेस का राज था, उन 27 सालों में कॉंग्रेस ने गोआ को लूटने में कोई कसर नी छोड़ी, forget about corruption free devils, मतलब इतना जादा corruption इन लोगों ने किया है, उसके बाद 15 साल बीजेपी की government थी, उन्होंने corruption करने में कोई कसर नी छोड़ी, 15 साल MGP की government थी, उन्होंने corruption करने में कोई कसर नी छोड़ी, अभी तक गोआ के लोग लूटते रहे, गोआ के अंदर सभी कुछ है, सभी natural resources हैं, गोआ के लोग बहुत अच्छे हैं, human resources हैं, लेकिन गोआ फिर भी प्रग्डि क्यों नी कर पाया, क्योंकि अभी तक जितनी पार्टियां थी, सबने गोआ को लूटने में कोई कसर नी छोड़ी, पहली इमानदार सरकार हम देंगे, और ये हम दिल्ली के basis पे कह रहे हैं, जैसे दिल्ली के अंदर इमानदार सरकार है, तो दिल्ली में इतने सारे काम हो रहे हैं, जब मैं मैं अपना एक इंसिडेंट बताता हूं, जब हमारी दिल्ली में सरकार बनी, तो सरकार बनने के तीन-चार महिने के बाद किसी का मेरे पास मेरा फोन नंबर काफी जनता में गोमता रहता है, तो बनी पीपल गाया भाए तो माने फोन रेक्ड बनिस्टर के साथ कन्वर्सेशन को रेकोर्ड किया हूँफ, इन वीच मारी मेरे कि डुम नंब ब रॉपीज में साथ कोंडा हाम ना क्रिज। था Within three hours, we removed the food minister and handed over the case to CBI. मुझे निलगता कि 70-75 साल की भारत की राजनीती में इतना swift action अपने खुद के मंत्री के खिलाफ कभी हुआ होगा. This is the kind of zero tolerance to corruption that we will provide in Goa. Goa में पैसे की कमी नहीं है. 22,000 करोड का बजट है Goa में. 22,000 करोड कम नहीं होते. And a population of just 15,000,000 people. 15,000,000 लोगों के लिए 22,000 करोड बहुत होते हैं, बहुत ज़ादा. लेकिन यह पैसा जा कहा रहा है, किसी कोछ पता नहीं है कहा जा रहा है. यह सारा पैसा निताओं की जेब में जा रहा है. अब एक-एक पैसा, एक-एक रुपया यह जनता के उपर खर्च होगा. जनता के लिए खर्च होगा. अब यह पैसा निताओं की जेब में निजाएगा, अब यह पैसा जनता के लिए खर्च किया जाएगा. So, कोई भी MLA, कोई भी मंत्री, चाहे हमारी पार्टी का, MLA दूसरी पार्टी का, अगर कोई गड़बड करेगा, तो सीधा जेल जाएगा, पैसा रिकवर किया जाएगा. दूसरा, petty corruption, एक आम आदमी की जिंदगी में, जब अगर आपको पंचायत से कोई certificate बनवाना है, अगर आपको रेवेनी डिपार्टमेंट से कुछ बनवाना है, अगर आपको ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से कोई काम है, कोई भी काम बिना पैसे के नहीं होता, हर काम क पहले चक्कर लगवाये जाते हैं, जब चक्कर लगा लगा के आदमी ठक जाता है, तो फिर वो किसी दलाल को पकड़ता है, दलाल को पैसे देता है, और पैसे दे के अपना काम कराता है, होता है कि नहीं होता है, अब यह नहीं होगा, इसको बंद करेंगे, दिल्ली में हमने एक phone number दिया है 1076, next time यहां से dial नहीं होता है, यह number दिल्ली से ही होता है, दिल्ली जाएं, तो आप इस number को try करके dial करके देखिएगा 1076, उस number को आप dial कीजिए, वहां से आवाज आती है दिल्ली सरकार के तरफ से कि आपको दिल्ली सरकार से क्या काम करवाना है, तो मान लीजी, आपको पानी का नया कनेक्शन लेना है, आपको बिजली का नया कनेक्शन लेना है, आपको राशन कार्ड बनवाना है, आपको ड्राइविंग लाइसंस बनवाना है, आपको कुछ भी काम करवाना है, आप बोलिए मुझे ये काम करवाना है, तो उदर से आवाज आएगी कि आ मेरे रात को 11 बजे मेरे घर आना क्योंकि मैं तो ड्यूटी जाता हूं रात को लेट आता हूं रात को 11 बजे भी दिली सरकार से कोई करमचारी आपके घर आएगा अपने साथ photocopy machine लेके आएगा आपके documents की photocopy लेगा आपको एक receipt देखे जाएगा और आपका जो भी document है वो आपके घर एक हफ़ते के अंदर by post पहुंच जाएगा आपको कोई छुटी लेने की जरूरत नहीं है कोई line में लगने की जरूरत नहीं है कोई दलाल को पकड़ने की जरूरत नहीं है पहरा के किया जाएगा यह हमने किया है करके दिखाया है हम हावा में बात नहीं कर रहे हैं उसे को गोवा में इंप्लिमेंट करेंगे तो एक आम आदमी को गोवा के किसी भी सरकारी विभाग से काम कराने के लिए पैसे देने की जरूरत नहीं पड़ेगी